हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में कोर्टाना Permanently कैसे disable करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, स्टार्ट के ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में ऐप दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा ऐप एंड फीचर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो ऐप लिस्ट के नीचे यहाँ पे आपको ऐप सर्च करने के लिए दिख जाएगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है cortana, इस तरह से टाइप कीजिएगा। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा। इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे थ्री डॉट होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा एडवांस ऑप्शन, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आप देख लीजिएगा रन एट लॉगिन के नीचे यहाँ पे आपके केस में ऑन होगा। यदि इस तरह से ऑन है तो आपको क्या करना है, इसको यहाँ से ऑफ कर देना है। तो ये चीज यहाँ से आपको करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट के ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा टास्क मैनेजर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा स्टार्टअप, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा cortana, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख लीजिएगा यहाँ पे disable होना चाहिए। यदि आपके केस में यहाँ पे स्टेटस के आगे इनेबल दिखा रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको disable दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करके इसको disable कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। यानी तो आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है रेजिडिट, रेजिडिट टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कोई भी चेंजेस करने से पहले सबसे पहले आप इसका बैकअप लेके रख लीजिएगा, ताकि बाद में कुछ गलत भी हो जाते तो आप इसको रिस्टोर कर सकते हैं। बैकअप लेने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे फाइल दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी सेव करना चाहते हो वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद एक्सपोर्ट रेंज के नीचे यहाँ पे ऑल सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको फाइल नेम डाल देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सेव पे क्लिक करके इसको सेव कर लेना है। ऐसे ही जब कभी भी आपको इसको रिस्टोर करना होगा तो आपको क्या करना है, फाइल के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद इंपोर्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आपने जहाँ पे भी उस फाइल को सेव किया है उस फाइल को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप ओपन करके इसको रिस्टोर कर सकते हैं। चलिए अब आपको मैं आगे का प्रोसेस बताता हूँ। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको दिख जाएगा लोकल मशीन, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा।
अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा पॉलिसी, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं यहाँ पे लिस्ट ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो इसके नीचे यहाँ पे आपको माइक्रोसॉफ्ट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आप देखिएगा यहाँ पे इसके नीचे इस लिस्ट में कहीं पे आपके केस में विंडो सर्च है या नहीं है। जैसे आप देख रहे हैं मेरे केस में यहाँ पे विंडो सर्च मिसिंग है। यदि आपके केस में भी इस तरह से मिसिंग होगा तो इस केस में आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको न्यू पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको की दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे ये ऐड हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे जैसा मैं टाइप कर रहा हूँ एग्जैक्ट वैसे ही टाइप कीजिएगा। जो लेटर कैपिटल होगा उसको कैपिटल में टाइप करना है, जो लेटर स्मॉल होगा उसको स्मॉल में टाइप करना है। इस तरह से एग्जैक्ट आपको टाइप करना है। विंडो सर्च जैसा मैंने टाइप किया है वैसे ही टाइप कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे ये ऐड हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट साइड में आना है। इसके बाद यहाँ पे आपको कहीं पे भी राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद न्यू दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको जाना है। इसके बाद यहाँ पे डी वर्ड थर्टी टू होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे आ जाएगा ये फाइल। अब आपको यहाँ पे जैसा मैं नाम टाइप कर रहा हूँ एग्जैक्ट वैसे ही नाम टाइप करना है। जो लेटर कैपिटल है उसको कैपिटल में टाइप कीजिएगा, जो लेटर स्मॉल है उसको आपको स्मॉल में टाइप करना है। सेम एग्जैक्ट ऐसे ही टाइप करना है। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे ऐड हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिएगा आपके केस में यहाँ पे जीरो वैल्यू है या नहीं है। यदि वन होगा तो यहाँ पे आपको जीरो टाइप कर देना है। इसके बाद यहाँ पे हेक्साडेसिमल सेलेक्ट होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं ये Permanently Disable हो जाएगा या नहीं। तो आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है जीपी एडिट, इस तरह से टाइप कीजिएगा। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में इस तरह से दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको यहाँ से आप बड़ा कर लीजिएगा ताकि आपको क्लियर दिखे। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडमिनिस्ट्रेटर टेम्पलेट, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो कंपोनेंट, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है। यहाँ पे सर्च दिखेगा, यहाँ पे आप देखेगा तो यहाँ पे कहीं पे भी आपको सर्च दिख जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं आपके केस में भी ये सर्च दिख जाएगा। इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा अलाउ कंटेनर, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे disable दिख जाएगा, इसको आपको यहाँ से disable पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अब आप इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं ये disable हो चुका होगा या नहीं तो आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है पावर सेल। पावर सेल टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा रन एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद वहां पे आपको एक कमांड दिख जाएगा, उस कमांड को आप कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आके इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के लिए दो तरीका है, या तो आप यहाँ पे राइट क्लिक करके एडिट पे जाके यहाँ से आप पेस्ट कर सकते हैं, इस तरह से पेस्ट कर दीजिएगा, या नहीं तो इसको पेस्ट करने के लिए शॉर्टकट तरीका भी है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। शॉर्टकट तरीका यह है कि आपको क्या करना है, माउस का कर्सर यहाँ पे आपको रखना है। इसके बाद माउस का राइट बटन आपको प्रेस कर देना। प्रेस करते हैं इस तरह से ये पेस्ट हो जाएगा। तो दोनों तरीके से किसी एक तरीके से इसको आप पेस्ट कर लीजिएगा। पेस्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से ये कमांड रन हो जाएगा और ये disable हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करने के बाद ये disable हो गया होगा। तो इस तरह से आप इसको disable कर सकते हैं permanently. आपको बहुत सारा तरीका बताया, इनमें से कोई एक तरीके से आप इसको disable कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.